चोड़ी चोड़ी कहानिया, सिखाती बड़ी बड़ी बातें। Small stories, teaching big lessons. आज की कहानी मेरे एक पुलीस कर्मी मित्र की है। पुलीस भाई मुझे शमा करेंगे, ये मनगरंट कहानी है, सच्ची नहीं है। तो हमारे मित्र एक दिन ड्यूटी पर गए, टाफी काम करना पड़ा, बहुत मेहनत हुई, बिलकुल आराम नहीं मिला, रात को घर आये, खाना खाया, सो गए, और बहुत गेहरी निन में सोई। रात को उनकी पत्नी की नीन तूटी, पत्नी को एक साया घर बे घुस्तववा दिखाई पड़ा, पत्नी को आभास हो गया, कि चोर घर बे घुसाया है, उन्होंने दीरे से पती को हिलाया, और बोली, सुनिये, उठिये, लगता है, घर पे चोर घुसाया है, उसे उठ करके दबोच लो, हमारे मित्र करवट बदल कर फिर सो गए, और धीरे से बोले, अरे भाई, मैं ड्यूटी पर अभी नहीं हूँ, इन्हीं मित्र से लगती एक दूसरी कहानी है, जब उनकी नहीं नहीं नोकरी हुई थी, तो किराय के मकान में रहते थे, एक बार ड्यूटी पर गए, काफी मेहनत करनी पड़ी, आए, ठके हारे, सो गए, पत्नी बाजू में सो रही थी, नहीं नहीं शादी हुई थी, अचानक रात को भुकम पाया, सारा घर हिरने लगा, पत्नी की निन खुल गई, और पत्नी डर गई, उन्होंने अपने पती को जगाया, हमारे मित्र को, और बोली, अरे भाई, उठो, ऐसा लगता है, भुकम पा गया है, और घर इतनी जोर से हिल रहा है, लगता है, घर गिर जाएगा, हमारे मित्र ने बड़ी मुश्किल से आखे खोली, करवट बदली, और बोले, घर गिरता है, तो गिर जाने दो, कौन सा अपना है, किराय का तो है, दोनों घटनाएं बहुत छोटी है, लेकिन सिखाती हैं बड़ी चीज, यदि हमारी सोच एक डाहिरेक्शन में गई, एक दिशा में गई, यदि हमारी सोच लिमिटेड हो गई, हमारी सोच का दाहिरा सिमित हो गया, नैचुरली उसका परिणाम हमारे हित में नहीं होगा, और उसका परिणाम हमें भूगतना पड़ेगा, अच्छा ये है कि हम अपनी सोच को खुला रखें, ओपन माइंड़ेड रहें, रिसीव करें, और कोई भी व्यवार करने के पहले हम ये सोचें कि ये व्यवार हमारे लिए लाबदाई होगा या नहीं, कहानियों का इस सिलसिला 365 कहानियों का है, अगली कहानी में फिर मिलेंगे, नमस्ते